Hello everyone, this side Monika Yadav. Today I am going to teach self practice 6e. यहाँ पे क्वेश्चन देखिए, express as a fraction in simplest form. यहाँ हमें कुछ डेसिमल नंबर दिए गए हैं, इनको हमें फ्रैक्शन में लेके आना है और देन उनको सिंपलेस्ट फॉर्म में लिखना है। फर्स्ट पार्ट में हमें दे रखा है ज़ीरो डेसिमल एट। सबसे पहले हम इसका डेसिमल हटाएंगे। न्यूमरेटर के रूप में जो नंबर होता है ना, नंबर तो आता है, न्यूमरेटर में हमारे पास आ जाता है एट, और डिनोमिनेटर के रूप में हमेशा वन तो आता है। लाइक आपको पता है ना, किसी नंबर के नीचे कुछ नहीं होता तो वन तो होता ही होता है, ठीक है। अब आप क्या करोगे, इसके पीछे कुछ जीरोज आएंगी। जीरो आने का रूल क्या है, डेसिमल के बाद, डेसिमल के बाद काउंट करने कितने नंबर है, सिर्फ वन नंबर है तो वन के बाद सिर्फ एक ज़ीरो आएगी। अभी ये दोनों ही टू की टेबल में आते हैं, इनको हम रिड्यूस करेंगे। टू फोर जा होता है एट, टू फाइव जा टेन। इस तरह से फोर अपॉन फाइव हम लोगों का आंसर आ जाता है। सेकेंड क्वेश्चन करते हैं। सेकेंड क्वेश्चन में हमें दिया हुआ है ज़ीरो डेसिमल टू फाइव। इसका भी हमें डेसिमल हटाना है। सबसे पहले मैंने बताया था नंबर तो आएगा ही, इट मीन्स टू फाइव आएगा न्यूमरेटर के रूप में, डिनोमिनेटर के रूप में वन तो आएगा ही आएगा। अभी हम काउंट करेंगे कि डेसिमल के बाद कितने नंबर है, वन टू। डेसिमल के बाद है टू नंबर, इट मीन्स वन के बाद कितनी जीरोज आएंगी, टू जीरोज। ये दोनों ही फाइव के टेबल से कट सकते हैं। फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, फाइव टू ज़ा टेन और ज़ीरो की ज़ीरो। वापस से ये फाइव के टेबल से कट रहे हैं, फाइव वन जा फाइव, फाइव फोर जा ट्वेंटी। इस तरह से वन अपॉन फोर हमारा आंसर आ जाता है।
क्वेश्चन करते हैं। न्यूमरेटर के रूप में नंबर हमारे पास क्या दे रखा है, सेवन फाइव आएगा, डिनोमिनेटर के रूप में वन। अभी हम काउंट करेंगे कि डेसिमल के बाद कितने नंबर है, टू नंबर हैं, तो वन के बाद दो जीरोज आएंगे, ठीक है। इसको रिड्यूस करते हैं, फाइव के टेबल से ये कट जाएगा, फाइव वन जा फाइव, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, फाइव टू जा टेन, जीरो की जीरो। वापस से फाइव की टेबल से कट रहा है, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फाइव फोर जा ट्वेंटी। इस तरह से थ्री अपॉन फोर इसका आंसर आ जाता है। अभी हम फोर्थ क्वेश्चन करते हैं। यहाँ पे आपको नंबर के रूप में क्या नज़र आ रहा है, सिक्स टू फाइव, तो न्यूमरेटर के रूप में सिक्स टू फाइव आएगा, डिनोमिनेटर के रूप में वन आएगा। वन के बाद हम काउंट करेंगे कितनी जीरोज आएंगी। डेसिमल, यहाँ पे डेसिमल आपको नज़र आ रहा है, इसके बाद काउंट करें कितनी डिजिट है, फोर डिजिट है, तो वन के बाद फोर जीरोज आएंगी। इसको फाइव के टेबल से रिड्यूस करते हैं, फाइव वन जा फाइव, फाइव टू ज़ा टेन, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, फाइव टू ज़ा टेन और तीन ज़ीरो एज इट इज़।
अभी वापस से फाइव के टेबल से काटेंगे तो ये ट्वेंटी फाइव पे जाएगा, ये फोर हंड्रेड पे जाएगा। वापस से फाइव के टेबल से काटेंगे तो ये फाइव पे जाएगा, तो ये एट्टी पे जाएगा। अभी वापस से फाइव के टेबल से ये कट रहा है, फाइव वन जा फाइव,
फाइव वन जा फाइव, फाइव सिक्स जा थर्टी।
इस तरह से हमारे पास वन अपॉन सिक्सटीन इसका आंसर आएगा। Now move to the fifth question.
Fifth part करते हैं। सबसे पहले हम इसका डेसिमल रिमूव करेंगे। न्यूमरेटर हमारा जो डिजिट है वो एज इट इज आएगी। डिजिट में हमारे पास क्या है, वन सेवन फाइव। डिनोमिनेटर के रूप में वन आएगा। वन के बाद कितनी जीरोज आएंगी ये हम काउंट करेंगे। डेसिमल ये दे रखा, डेसिमल के बाद काउंट करो, one two three, three numbers है तो डिनोमिनेटर में थ्री जीरोज आएंगी। यहाँ पे हम थ्री जीरोज लिख देंगे। अब इसको देखो, दोनों को डिवाइड करेंगे फाइव से, दोनों ही फाइव के टेबल में आते हैं। फाइव से डिवाइड करके देख लीजिए, थर्टी फाइव पे जाएगा वन हंड्रेड सेवेंटी फाइव और थाउजेंड टू हंड्रेड पे जाएगा फाइव के टेबल से। अभी ये दोनों वापस से फाइव से डिविजिबल है तो फाइव के टेबल से वापस से डिवाइड करेंगे। फाइव सेवन जा होता है थर्टी फाइव और फाइव फोर जा ट्वेंटी और ज़ीरो का ज़ीरो आएगा। इस तरह से सेवन अपॉन फोर्टी हमारा आंसर आता है फिफ्थ क्वेश्चन का। अभी हम सिक्स्थ पार्ट करेंगे अपना। सिक्स्थ पार्ट करते हैं। सबसे पहले हम डेसिमल रिमूव करेंगे। इस बार डेसिमल के लेफ्ट हैंड साइड भी डिजिट है। जैसा कि हम करते आए हैं, डिजिट हम न्यूमरेटर के रूप में लेते हैं, तो हम ऊपर लेंगे नाइन सिक्स फोर। इससे पहले वाले क्वेश्चन में डेसिमल की लेफ्ट हैंड साइड सिर्फ ज़ीरो होती थी, ज़ीरो को हम छोड़ देते थे, बट इस बार हमारे पास नाइन है तो हम नाइन भी लेंगे, ठीक है। अब न्यूमरेटर के रूप में आपको पता है वन तो आएगा ही, वन के बाद ज़ीरोज़ कितनी आएगी ये डिपेंड करता है कि डेसिमल के बाद कितनी डिजिट है। यहाँ पे दो डिजिट है तो वन के बाद भी दो ज़ीरोज़ आएंगी। इस नाइन से कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, ओके। अब इनको हम सिंप्लीफाई करते हैं, दोनों ही टू के टेबल से डिविजिबल है। टू फाइव जा टेन, ज़ीरो की ज़ीरो, इसको टू से डिवाइड करेंगे, टू फोर जा एट, वन कैरी गया, टू एट जा सिक्सटीन एंड टू टू जा फोर। वापस से टू के टेबल से ये डिविजिबल है, ट्वेंटी फाइव पे जाएगा और इसको आप टू से डिवाइड करोगे तो टू फोर वन आएगा। अब ये टू की टेबल से डिविजिबल नहीं है, ना ही ये और किसी की टेबल से जाता है, तो हमारे पास क्या आता है two hundred forty one upon twenty five.
अभी आप देखोगे कि यहाँ पे न्यूमरेटर हमारा ग्रेटर देन है डिनोमिनेटर से, तो इसको हम क्या करेंगे, मिक्स्ड फ्रैक्शन में चेंज करेंगे। हम 241 को डिवाइड करेंगे, किससे डिवाइड करेंगे, 25 से। ये 9 पे जाएगा, 225 होता है, 25 को 9 से मल्टीप्लाई करते हैं तो अभी हम 41 में से 25 को माइनस करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, 16। इसको कर देते हैं मिक्स्ड फ्रैक्शन में, हम लोग लिख देते हैं मिक्स्ड फ्रैक्शन में, आपको पता ही है हम कैसे डिवीज़न हमारा कंप्लीट हो गया। यहाँ पे हमारे पास क्वोशेंट आया 9, रिमाइंडर है 60 और डिवाइज़र है 25। मिक्स्ड फ्रैक्शन में हम कैसे लिखते हैं, पहले क्वोशेंट आता है, रिमाइंडर ऊपर आता है और डिवाइज़र नीचे आता है। इस तरह से हमारा आंसर क्या आएगा, क्वोशेंट 9 है, रिमाइंडर हमारा 16 है, बाहर से ऊपर 16 और डिवाइज़र हमारा 25 है। 9 हो 16 अपॉन 25 हमारा आंसर आ जाता है। अभी अपना सेवन्थ क्वेश्चन करेंगे और डिवाइज़र है 25। मिक्स्ड फ्रैक्शन में हम कैसे लिखते हैं, पहले क्वोशेंट आता है, रिमाइंडर ऊपर आता है और डिवाइज़र नीचे आता है। इस तरह से हमारा आंसर क्या आएगा, क्वोशेंट 9 है, रिमाइंडर हमारा 16 है, बाहर से ऊपर 16 और डिवाइज़र हमारा 25 है। 9 हो 16 अपॉन 25 हमारा आंसर आ जाता है। अभी अपना सेवन्थ क्वेश्चन करेंगे।
सेवन्थ क्वेश्चन करते हैं। सबसे पहले हम अपना क्या करेंगे, डेसिमल को रिमूव करेंगे। डिजिट जो है एज इट इज़ लिखी जाएगी 10375। हम और बार ज़ीरो स्किप कर सकते थे, अभी ज़ीरो से पहले वन है, ये टेन है, सिर्फ ज़ीरो नहीं है, इसलिए टेन भी लिखा जाएगा, उसके बाद डेसिमल के बाद की डिजिट भी एज इट इज़ लिखी जाएगी। अब डिनोमिनेटर के रूप में वन तो आएगा ही, वन के बाद कितनी ज़ीरोज आएंगी ये डिपेंड करता है कि डेसिमल के बाद कितने डिजिट है। काउंट करेंगे, थ्री डिजिट है तो वन के बाद हम लोग थ्री ज़ीरोज लगा देंगे। अभी इसको ट्वेंटी, अभी इसको फाइव के टेबल से रिड्यूस करेंगे। फाइव से जब डिवाइड करते हैं थाउजेंड को तो टू हंड्रेड आता है। फाइव से डिवाइड करेंगे ten thousand three hundred seventy five को तो हमारे पास टू ज़ीरो सेवन फाइव आएगा। अगेन फाइव के टेबल से कट करेंगे इसको
इस बार फोर वन फाइव आएगा। अगेन फाइव के टेबल से कट करेंगे, फाइव एट जा होता है फोर्टी, यहाँ पे हमारे पास एट्टी थ्री आएगा। न्यूमरेटर के रूप में आया एट्टी थ्री और डिनोमिनेटर के रूप में आया एट। आप देख रहे हो कि न्यूमरेटर बड़ा है डिनोमिनेटर से, तो इसका मतलब इम्प्रॉपर फ्रैक्शन से मिक्स्ड फ्रैक्शन में चेंज करने के लिए हम क्या करेंगे, 83 को डिवाइड करेंगे 8 से। सबसे पहले ये वन पे जाएगा, एट वन जा एट, अभी ऊपर से थ्री नीचे आता है। देखो एट वन जा एट भी थ्री से ग्रेटर है, तो एट की टेबल अभी हम ज़ीरो तक करेंगे, एट ज़ीरो ज़ा ज़ीरो। अभी हमारा पूरा सोल्व हो गया डिवीज़न। ये हमारा रिमाइंडर है, टेन हमारा क्या है, क्वोशेंट है और एट हमारा डिवाइज़र है। मिक्स्ड फ्रैक्शन में हम कैसे लिखते हैं, क्वोशेंट बार से ऊपर रिमाइंडर और बार से नीचे डिवाइज़र। तो इसको चेंज कर देंगे हम। क्वोशेंट क्या है हमारा, टेन, टेन होल रिमाइंडर थ्री है, थ्री अपॉन एट हमारा आंसर आ जाता है। Now move to the eighth question. Eighth question करते हैं। सबसे पहले हम इसका डेसिमल हटाएंगे। डिजिट जो है वो न्यूमरेटर के रूप में एज इट इज़ लिखी जाएगी। One two four zero eight upon denominator के रूप में वन तो आएगा ही आएगा। वन के बाद कितनी जीरोज आएंगी ये डिपेंड करेगा डेसिमल के बाद कितने नंबर हैं। वन टू थ्री, थ्री डिजिट है तो वन के बाद थ्री जीरोज हम लगा देते हैं। देखो ये दोनों ही है इवन नंबर, तो ये टू की टेबल से डिविजिबल है। टू के टेबल से डिवाइड करेंगे थाउजेंड को तो फाइव हंड्रेड आएगा, और twelve thousand four hundred eight को डिवाइड करेंगे तो six thousand two hundred four आएगा। दोनों ही इवन नंबर है, वापस से टू की टेबल से डिवाइड करोगे टू फिफ्टी आएगा। यहाँ पे ऊपर इसको डिवाइड करोगे तो थ्री थाउजेंड वन हंड्रेड टू आएगा। वापस से इवन नंबर है दोनों ही, वापस से फिर से टू से डिवाइड करेंगे वन टू फाइव। अभी न्यूमरेटर के रूप में हमारे पास क्या आएगा, वन वन फाइव फाइव वन। अभी ये आगे रिड्यूस नहीं होता, हमारे पास आया है वन फाइव फाइव वन न्यूमरेटर के रूप में और डिनोमिनेटर के रूप में आया है वन टू फाइव। आप लोग देख रहे हो कि न्यूमरेटर ग्रेटर देन है डिनोमिनेटर से, तो ये होगा चेंज मिक्स्ड फ्रैक्शन में। मिक्स्ड फ्रैक्शन में चेंज करने के लिए हम डिवाइड करेंगे वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव से वन फाइव फाइव वन को। सबसे पहले ये हमारा वन पे जाएगा, वन टू फाइव माइनस करेंगे तो हमारे पास थर्टी आएगा और ऊपर से वन भी नीचे आएगा।
अभी ये टू से जाएगा। 125 को टू से मल्टीप्लाई करते हैं तो कितना आता है? 250 आता है। 301 में से 250 हम लोग माइनस करेंगे तो 51 आएगा। 51 क्या आया है हमारा? रिमाइंडर आया है। डिवाइज़र 12 आया है। क्वोशेंट 12 आया और डिवाइज़र हमारा 121 है। अभी हम इसको मिक्स्ड फ्रैक्शन में लिख देंगे। मिक्स्ड फ्रैक्शन में हम कैसे लिखते हैं? क्वोशेंट होल रिमाइंडर ऊपर, डिवाइज़र नीचे। क्वोशेंट क्या आया? ट्वेल्व, ट्वेल्व होल रिमाइंडर है 51 और डिवाइज़र था 125। ओके, ये है रफ काम, ये मैंने आप लोगों को समझाने के लिए किया था, ये इरेज कर देना। इस तरह से twelve whole fifty one upon one hundred twenty five आप लोगों का आंसर आ जाता है। Now move to the ninth question. Ninth question करते हैं। सबसे पहले हम लोग अपना डेसिमल हटाएंगे। डिजिट न्यूमरेटर के रूप में लिखी जाती है 20018, ये डिजिट हमने न्यूमरेटर के रूप में लिख ली। डिनोमिनेटर के रूप में 1 और 1 के बाद कितनी ज़ीरोज आएंगी ये डिपेंड करेगा डेसिमल के बाद की डिजिट के ऊपर। 1 2 3, 3 डिजिट है तो 1 के बाद 3 ज़ीरोज आएंगी। दोनों ही है इवन नंबर तो दोनों 2 की टेबल से डिविजिबल होंगे। 2 की टेबल से डिवाइड करोगे 1000 को तो 500 आएगा और 20,018 को डिवाइड करोगे तो 10,009 आएगा। अब ये है हमारा ओड नंबर, तो ये 2 के टेबल से डिविजिबल नहीं है और किसी की टेबल से भी ये डिविजिबल नहीं है। हमारे पास क्या आता है, वन ट्वेंटी थाउजेंड एटीन को डिवाइड करोगे तो आपके पास क्या आएगा, 10,009। डिवाइड करके देख लेना। ओके, अब ये है ओड नंबर, यहाँ पे 9 आ गया, ओड नंबर है। ये 2 के टेबल से तो डिविजिबल है नहीं, ना ही ये 5 के टेबल से डिविजिबल है। तो अभी हमारे पास क्या आ जाता है, 10,009 अपॉन 500 आ जाता है। आप यहाँ देखते हो कि न्यूमरेटर ग्रेटर देन है डिनोमिनेटर से, इट मीन्स ये मिक्स्ड फ्रैक्शन में चेंज होगा। मिक्स्ड फ्रैक्शन में चेंज करने के लिए हम डिनोमिनेटर से डिवाइड करेंगे न्यूमरेटर को। सबसे पहले ये 2 से जाएगा, 500 को 2 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 1000 आएगा।
अभी माइनस करते हैं तो अब 500 के टेबल में 9 तो आएगा ही नहीं। अभी 500 को अगर हम ज़ीरो से मल्टीप्लाई करें तो ज़ीरो आता है। अब नीचे आ गया 9, अभी ये 9 जो है रिमाइंडर है, 9 यहाँ पे रिमाइंडर है, क्वोशेंट 20 है और डिवाइज़र है 500। मिक्स्ड फ्रैक्शन में हम कैसे लिखते हैं? Quotient whole remainder upon denominator. Quotient क्या आया है हमारे पास? 20, 20 होल रिमाइंडर है 9, 9 बार से ऊपर और डिवाइज़र है 500, 500 बार से नीचे। इस तरह से ये हमारा आंसर आ जाता है। ये है रफ काम, ये समझाने के लिए था, ये मैं इरेज। क्वेश्चन करते हैं। सबसे पहले हम अपना डेसिमल हटाएंगे। डिजिट जो है वो एज इट इज़ न्यूमरेटर के रूप में आएगी 16325, डिनोमिनेटर के रूप में 1, 1 के बाद कितनी ज़ीरोज़ आएंगी ये डेसिमल के बाद के नंबर के ऊपर डिपेंड करता है। यहाँ है 3 नंबर्स डेसिमल के बाद, तो 1 के बाद भी आती है 3 ज़ीरोज़। दोनों की ही 5 से डिविजिबल है। देखो यहाँ पे लास्ट में 5 है, यहाँ पे 0 है, इट मीन्स ये 5 के टेबल में आते होंगे। 5 से कट करते हैं, 5 से डिवाइड करोगे जब आप 1000 को तो आता है 200, और 5 से डिवाइड करोगे 16,325 को तो आपके पास आएगा 3265। वापस से 5 से डिविजिबल है, 5 से डिवाइड करोगे तो यहाँ पे आएगा 40 और ऊपर हमारे पास क्या आएगा 653। अब ये 5 से डिविजिबल नहीं है, हमारे पास क्या आ गया है 653 अपॉन 40। यहाँ आप देख रहे हो कि न्यूमरेटर जो है ग्रेटर देन है डिनोमिनेटर से, इट मीन्स ये मिक्स्ड फ्रैक्शन में चेंज होगा। 40 से डिवाइड करोगे 653 को, सबसे पहले ये 1 पे जाएगा, सबसे पहले ये 1 पे जाएगा, 65 में से 40 माइनस करेंगे तो 25 आएगा, ऊपर से 30 नीचे आता है। अभी ये 6 पे जाएगा, 6 4 जा कितना होता है 24 और एक ज़ीरो की ज़ीरो पीछे आएगी। अभी 253 में से 240 माइनस करोगे तो आपके पास 13 रिमाइंडर आएगा। 13 हमारा है रिमाइंडर, ठीक है। क्वोशेंट है हमारे पास 16 और डिवाइज़र है हमारे पास 40। मिक्स्ड फ्रैक्शन में हम कैसे लिखते हैं? Quotient whole remainder upon divisor.
यहाँ पे हमारे पास क्वोशेंट क्या आया है? सिक्सटीन, तो सिक्सटीन होल रिमाइंडर थर्टीन है, थर्टीन अपॉन डिवाइजर जो कि हमारा फोर्टी है। ये है हमारा रफ काम, ये समझाने के लिए था, ये मैं इरेज कर देती हूँ। आप लोगों की एक्सरसाइज कंप्लीट हो चुकी है। Hope you like this video. If you like then press like button and share with your friend. I will upload your next video soon. Till then bye bye, take care, stay connected.